Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हम लोगों ने एट्थ क्लास जो है वह पूरी पढ़ ली है हमारा राजस्थान में, जिसमें दस चैप्टर थे, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट थे, जहां हमने देखा कि geography के भी बहुत सारे चैप्टर थे और history के भी चैप्टर थे, ठीक है। तो यदि आप लोगों ने एट्थ क्लास नहीं पढ़ी है तो पढ़िएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। किसी भी एग्जाम की तैयारी करने के लिए राजस्थान में आप लोगों को ये चैप्टर पढ़ने ही पड़ेंगे, ठीक है। तो चैप्टर पढ़ने के बाद हम लोग करते हैं इनके क्वेश्चन आंसर, और एक चैप्टर में जितने भी लाइनें जो होती हैं वो क्वेश्चन फॉर्मेट में मैं आप लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड करवाती हूँ। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन आंसर करने से पहले आपको चैप्टर पढ़ना चाहिए जिन बच्चों ने नहीं पढ़ा है, ठीक है, तभी आप लोगों को क्वेश्चन आंसर याद होंगे। और जिन बच्चों ने कोर्स लिया है तो उन बच्चों को जो पी डी एफ फाइल है वो आप लोगों तक पहुंच जाएगी जैसे ही चैप्टर complete हो जाता है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन वन देखिए, मराठा शक्ति को सर्वप्रथम किसने संगठित किया? मराठा शक्ति को अठारहवीं सदी के राजस्थान का हम चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो उसमें मराठा शक्ति को सर्वप्रथम किसने संगठित किया था? तो यहाँ शिवाजी ने सबसे पहले संगठित किया था, ठीक है। औरंगजेब की मृत्यु के बाद जो है वो मराठा शक्ति ने यहाँ पर राजस्थान में जो है वो हस्तक्षेप करना प्रारंभ कर दिया था, ठीक है। तो सबसे पहले तो इन्होंने गुजरात में और उसके बाद जो है वो राजस्थान तक ये पहुंच गए थे, आक्रमण करने लगे थे। अगला देखें, औरंगजेब की मृत्यु के बाद मराठा शक्ति ने सबसे पहले कहाँ आक्रमण किया? तो यहाँ पर मालवा और गुजरात में सबसे पहले आक्रमण प्रारंभ कर दिया था, ठीक है। नेक्स्ट देखें, राजस्थान में मराठों ने सर्वप्रथम कहाँ प्रवेश किया? तो राजस्थान में कहाँ प्रवेश किया? मेवाड़ क्षेत्र में प्रवेश किया सत्रह सौ ग्यारह ईस्वी में। राजस्थान में सबसे पहले सत्रह सौ ग्यारह ईस्वी में मराठों ने मेवाड़ में प्रवेश किया था। नेक्स्ट देखें, मराठों ने कोटा और बूंदी पर आक्रमण कब किया? तो एग्जाम में पूछा जाता है, क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है कि मराठों ने कोटा और बूंदी पर जो है आक्रमण कब किया था? तो सत्रह सौ छब्बीस ईस्वी में मराठों ने कोटा और बूंदी पर आक्रमण किया था। तो वीडियो जो है वो स्टार्टिंग से एंड तक देखिए, जब भी आपको जो है सभी चीजें याद हो पाएंगी, ठीक है। एक भी क्वेश्चन जो है वो आप मिस ना करें, क्योंकि कौन सा जो है क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए तो उसका कोई नहीं पता होता है, इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है चैप्टर भी और हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो जो है वो इस तरीके से बार बार सुनिएगा क्वेश्चन आंसर का, जैसे आप गाना सुनते हैं तो आपको सारी चीजें लर्न हो जाएंगी। मराठों ने बूंदी के किस शासक को बाईस अप्रैल सत्रह सौ चौंतीस ईस्वी में दोबारा शासक बनाया था? तो मराठों ने सत्रह सौ छब्बीस ईस्वी में कोटा बूंदी पर अधिकार कर लिया था और यहाँ के शासकों से वो खिराज या कर लेने लगे थे, ठीक है। फिर बाईस अप्रैल सत्रह सौ चौंतीस को यहाँ पर बुद्ध सिंह को दोबारा से यहाँ का शासक जो है मराठों ने बना दिया।
हुरडा सम्मेलन कब बुलाया गया व अध्यक्षता किसने की? तो राजपूत शासक जो थे वो परेशान होने लगे थे। किस वजह से? मराठों के आक्रमण से। पहले मुगलों से परेशान थे, मुगलों का पतन जो है वो हो चुका था, उसके बाद मराठों ने यहाँ एंट्री कर ली थी, अब मराठों से परेशान होने लगे थे। तो इसके लिए राजपूत शासकों ने हुरडा सम्मेलन बुलाया। ये हुरडा सम्मेलन बुलाया बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। सत्रह जुलाई सत्रह सौ चौंतीस ईस्वी को हुरडा भीलवाड़ा में यहाँ पर बुलाया गया हुरडा सम्मेलन। इसकी अध्यक्षता जो है मेवाड़ के महाराणा जगत सिंह सेकंड ने की थी। हुरडा सम्मेलन में किन किन राजपूत शासकों ने भाग लिया? तो बहुत सारे राजपूत शासकों ने भाग लिया था और इम्पोर्टेंट जो याद रखेंगे आप वह है आमेर के सवाई जयसिंह, जोधपुर के अभय सिंह, नागौर के बख्त सिंह, कोटा के महाराव सुरजनसाल और जगत सिंह सेकंड, जिन्होंने अध्यक्षता की थी हुरडा सम्मेलन की। नेक्स्ट देखें, हुरडा सम्मेलन में सभी शासकों ने कहाँ एकत्रित होने की योजना बनाई थी? तो सभी ने मिलकर एकजुट होकर जो है ये योजना बनाई थी कि जो है जो भी शत्रु हैं, मराठे जो हैं उस वक्त शत्रु थे, तो सभी जो है एकजुट मिल जाएंगे तो इन शत्रु का सामना कर सकेंगे। तो रामपुरा में एकत्रित होने की योजना बनाई थी, लेकिन ये योजना जो है वो बिल्कुल विफल रही, इसकी पालना नहीं हुई क्योंकि शासकों ने ही एक दूसरे का साथ नहीं दिया। हुरडा सम्मेलन क्यों असफल रहा? तो इसका कारण था एकता का अभाव, इसके अलावा निर्णयों की अस्पष्टता, निर्णय ही नहीं लिया जा रहा था, आमेर के सवाई जयसिंह की उदासीनता, ठीक है। और इस वजह से जो मराठे हैं वो राजस्थानी शासकों पर जो है वो अपना प्रभुत्व जमाने में सफल हो जाते हैं। क्वेश्चन टेन देखें, राजस्थान नीति का आकलन करने के लिए पेशवा बाजीराव ने अपनी माता राधाबाई को कब राजस्थान में तीर्थ यात्रा पर भेजा? तो सबसे पहले जो जो पेशवा बाजीराव थे उन्होंने क्या किया कि सबसे पहले तो ये आंका कि राजस्थान में किस तरीके से यहाँ की जो प्रशासन जो है वो कैसे काम करता है। तो इन्होंने अपनी माता राधाबाई को राजस्थान में तीर्थ यात्रा पर भेजा और इनकी माता जो है वो जब सकुशल लौट आई सत्रह सौ पैंतीस ईस्वी में, उसके बाद इन्होंने राजस्थान जो है इसका दौरा किया और यहाँ से चौथ वसूली प्रारंभ कर दी। जयपुर उत्तराधिकार संघर्ष कब हुआ व किसके बीच हुआ? तो हुरडा सम्मेलन जो है वो असफल इसी वजह से हुआ था कि राजाओं में एकजुटता नहीं थी, मिलकर कार्य उन्होंने नहीं किया। तो जयपुर उत्तराधिकार संघर्ष जो है ये होता है ईश्वरी सिंह और माधव सिंह के बीच में सत्रह सौ तैंतालीस ईस्वी में, ठीक है। तो यहाँ पर उत्तराधिकार के निर्णय में यहाँ पर दखल देने का अवसर जो है वो मराठों को मिल जाता है, क्योंकि जब आपस में ही लड़ाई हो रही होती है तो बाहर का व्यक्ति तो आकर यहाँ पर अपना कार्य करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। तो राजस्थान में बहुत सारे उत्तराधिकार संघर्ष हुए जहां पर मराठों ने भी बहुत ज्यादा अपनी भूमिका निभाई।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन ट्वेल्व है, चंद्र कुंवर बाई का विवाह किसके साथ हुआ था? तो यही हम देखते हैं जयपुर उत्तराधिकार संघर्ष में कि जो महाराणा अमर सिंह सेकंड थे उनकी जो पुत्री थी उसका नाम था चंद्र कुंवर बाई। ठीक है, तो यहाँ पर शर्त ये रखी गई थी कि सवाई जयसिंह जो हैं वो शादी करेंगे चंद्र कुंवर बाई से और उनके जो उत्पन्न पुत्र होगा उसे जयपुर के सिंहासन पर बिठाया जाएगा। ठीक है, चाहे जो सवाई जयसिंह हैं उनके पहले से ही बड़ा पुत्र क्यों ना हो। तो यहाँ पर शर्त के अनुसार सत्रह सौ आठ ईस्वी में विवाह होता है चंद्र कुंवर बाई का सवाई जयसिंह के साथ में। तो लड़ाई तो संभव ही है, होगी ही, क्योंकि राजपूतों में एक जो चीज चलती थी कि जो बड़ा पुत्र होगा उसी को सिंहासन पर बिठाया जाएगा। और यहाँ चंद्र कुंवर बाई के जो पुत्र होता है कौन? माधव सिंह। तो माधव सिंह जो है उसको सिंहासन पर बिठाया जाता है। तो इसी वजह से माधव सिंह और ईश्वरी सिंह इन दोनों के बीच में जयपुर उत्तराधिकार संघर्ष होता है। सवाई जयसिंह की मृत्यु कब हुई थी? तो यहाँ जो है सवाई जयसिंह की मृत्यु सत्रह सौ तैंतालीस ईस्वी में हुई थी। सवाई जयसिंह का बड़ा बेटा कौन था? तो बड़ा बेटा था यहाँ पर ईश्वरी सिंह। ठीक है, और छोटा बेटा कौन था? माधव सिंह। माधव सिंह किसका पुत्र था? राजकुमारी चंद्रकुंवरी का। ठीक है, और चंद्रकुंवरी जो है वो किसकी पुत्री थी? महाराणा अमर सिंह सेकंड की। तो ये जो है नाम सभी याद रखिए कि कौन किसका पुत्र है या कौन किसकी पुत्री है, विवाह जो है वो किसके बीच में हुआ था, यही जो है एग्जाम में पूछा जाता है। सवाई जयसिंह और चंद्रकुंवर बाई के पुत्र का क्या नाम था? तो इनका जो पुत्र था उसका नाम था माधव सिंह। माधव सिंह ने किसके सहयोग से ईश्वरी सिंह को चुनौती दी थी? माधव सिंह ने किसके सहयोग से ईश्वरी सिंह को चुनौती दी थी? तो माधव सिंह जो है वो ईश्वरी सिंह से छोटा था, तो यहाँ पर इसकी जो हेल्प करते हैं वो करते हैं जगत सिंह सेकंड। ठीक है, जोधपुर उत्तराधिकार संघर्ष किन किन के बीच में हुआ? जोधपुर उत्तराधिकार संघर्ष किन किन के बीच में हुआ? तो राम सिंह और भक्त सिंह के बीच में जोधपुर उत्तराधिकार संघर्ष हुआ था। और जैसे ही ये संघर्ष होता है मराठों को पता लग जाता है और मराठे जो है यहाँ पर हस्तक्षेप करना प्रारंभ कर देते हैं। मेवाड़ में उत्तराधिकार संघर्ष किसके बीच में हुआ था? मेवाड़ में उत्तराधिकार संघर्ष किसके बीच में हुआ था? तो यहाँ अरि सिंह और रतन सिंह थे। तो ये जो दोनों हैं दावेदार हो गए थे सिंहासन या गद्दी पर बैठने के लिए। ठीक है, दोनों ही राज सिंह सेकंड के बेटे थे। और यहाँ पर उत्तराधिकार संघर्ष जो है होता है अरि सिंह और रतन सिंह के बीच में। राजस्थान के राज्यों में सर्वप्रथम संधि अंग्रेजों के साथ किसने की थी? तो सबसे पहले जो है, अब देखिए मराठे जो हैं वो हस्तक्षेप कर रहे थे, तो यहाँ मराठों से बहुत ज्यादा परेशान होने लगे थे राजपूत शासक। तो इन्होंने क्या किया कि इन्होंने जो है अंग्रेजों से हेल्प मांगी और अंग्रेजों से जो है अठारह सौ सत्रह अठारह की जो संधि है वो करना प्रारंभ कर दी। तो यहाँ पर सबसे पहले संधि जो है वो भरतपुर राज्य जो है करता है। ठीक है, उनतीस सितंबर अठारह सौ तीन में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है और हो सकता है कि आगामी परीक्षाओं में ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाए। तो राजस्थान के राज्यों में सबसे पहले संधि जो है वो अंग्रेजों के साथ किसने की थी? भरतपुर राज्य ने की थी। अठारह सौ अठारह ईस्वी तक किस राज्य को छोड़कर सभी राज्यों ने अंग्रेजों से संधि कर ली थी? तो ये जो संधि है ये अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ अठारह की है, ठीक है। तो यहाँ पर सभी राज्यों ने संधि कर ली थी धीरे धीरे। भरतपुर ने सबसे पहले करी थी और उसके बाद जो है सिरोही राज्य जो है इसको छोड़कर सभी ने कंपनी का संरक्षण स्वीकार कर लिया था। सिरोही राज्य ने संधि पर हस्ताक्षर कब किए? तो बाद में जो है मारवाड़ ने जब विरोध किया था तो उसके बाद में सिरोही ने भी संधि की। तो ये संधि जो है सिरोही राज्य ने अठारह सौ तेईस ईस्वी में की थी। तो इसका मतलब क्या हुआ, अब जो वो पूरा जो राजस्थान है वो थोड़े ही समय में अंग्रेजों के संरक्षण में आ गया था। तो हालांकि राजपूत शासक ये नहीं जानते थे कि मराठों से ये बच गए हैं और अंग्रेजों के चंगुल में फंस गए हैं। मराठों से बचने के लिए राजपूत शासकों ने अंग्रेज सरकार से कब संधियां शुरू की थी? तो अठारह सौ सत्रह अठारह की ये संधि है, ये ध्यान में रखेंगे। तो यहाँ पर ये चैप्टर जो है वो आपका पूरा होता है अठारहवीं सदी का राजस्थान, ठीक है। बाईस क्वेश्चन जो है इस चैप्टर में से निकले हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इनको आप बहुत अच्छे से रट लीजिए, घोट लीजिए, क्योंकि ये चीज जो है वो आपके एग्जाम में आ सकती है, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, जहां हम अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम जो है राजस्थान में जो हुआ था उस चैप्टर से संबंधित प्रश्न जो है वो करेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.